जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रॉन का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं, उसका लिंक भी मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल की मेंबरशिप लेकर के अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं। महाराष्ट्र में हुआ सियासी तमाशा बताता है कि 2024 में होने वाले चुनाव की बिसात अब बिछती हुई दिख रही है। सियासत बेशर्मी की हाइट पर है, जहां लगातार सेंट्रल एजेंसीज के छापे मारने के बाद उसी शख्स को मंत्री बनाया जाता है। दोस्तों, घर में चूहा गंदी नाली के रास्ते से घुसता है और आपके घर में चोरी करके उसी गंदी नाली से भाग जाता है। पर अगर आप गंदी नाली के मुंह पर एक पिंजरा लगा दें तो वह चूहा उस पिंजरे में फंसकर तड़प तड़प कर खत्म हो जाता है। एक सियासी चूहा ऐसे ही दूसरों के घरों में घुस रहा है। कर्नाटक में ऐसा एक चूहा घुसा था जो कि पिंजरे में फंसकर खत्म हो चुका है। मध्य प्रदेश वाला सियासी चूहा भी खत्म होने की कगार पर है। हर स्टेट में पिंजरा लग चुका है। महाराष्ट्र में भी सियासी चूहा आया है 2024 की तैयारी के तहत, पर इस महाराष्ट्र वाले चूहे को पता नहीं पिंजरा लग चुका और ये सियासी चूहा 2024 में खत्म हो जाएगा। महाराष्ट्र वाला चूहा काफी बदबूदार और सड़ा हुआ है। सारे दलों का गठबंधन चूहा पकड़ने का पिंजरा है। 2024 में मोटा चूहा फंसेगा, तब एक नए सियासी तमाशे का आगाज होगा। दरअसल महाराष्ट्र में ajit pawar का टूट जाना बहुत लकी है। गठबंधन से बचा हुआ जहर भी निकल चुका है। जहां-जहां इस तरीके से पार्टियां टूटी हैं, वहां-वहां bjp की हार होगी। 2024 के चुनाव में महाराष्ट्र से bjp को 5 सीटें भी मिल जाएं तो भी बड़ी बात होगी, क्योंकि महाराष्ट्र में ग़द्दारी कभी कामयाब नहीं हुई है। NCP में 70 हजार करोड़ का घोटाला करने वाले घोटालेबाजों के नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कुछ दिन पहले ही घोटाले की रकम के साथ बताया था।
अब पवार, भुजबल, हसन तीनों महाराष्ट्र की bjp सरकार में मंत्री बना दिए गए हैं। तीनों पर ईडी के केसेस हैं, लेकिन अब प्रधानमंत्री देश को नहीं बताएंगे कि कौन और कहां है घोटालेबाज। दोस्तों, ajit pawar, छगन भुजबल, हसन मुशरिफ, praful patel, ये सब ईडी और इनकम टैक्स की जांच के दायरे में थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार इन पर तमाम पब्लिक मीटिंग्स में हमला करते आए हैं। जनता को दो दिन पहले गारंटी दे रहे थे कि करप्शन करने वाले जेल में जाएंगे। कुछ पर तो ईडी लगातार छापे पर छापे मार रही थी। खैर, अब महाराष्ट्र की bjp सरकार में शामिल होने के बाद इन्हें राहत मिलेगी और एक साल सुकून से रहेंगे मोदी जी के सुरक्षा कवच के तहत। लगता है कि ajit pawar को ज्योतिरादित्य सिंधिया का अंजाम नहीं पता। उनको bjp के ही लोग बेवकूफ बता रहे हैं और सिंधिया सपोर्टर्स भागकर कांग्रेस में वापस जा रहे हैं। आने वाले वक्त में सिंधिया धोबी का कुत्ता बनकर रह जाएगा, जो ना घर का था ना घाट का। यही अंजाम ajit pawar और शिंदे का भी होना तय है, क्योंकि ये साहेब और शाह की bjp है। जो शिवसेना और ठाकरे की नहीं हुई, वो शिंदे और ajit pawar के क्या होंगे। सियासी तमाशा सिर्फ ईडी और इनकम टैक्स से बचने और बचाने का है। महाराष्ट्र में शिवसेना की टूट के बाद वहां की पब्लिक में uddhav thackeray के लिए सिंपैथी है। sharad pawar को भी अब यही सिंपैथी यानी सहानुभूति पाने का सियासी खेल खेलना चाहिए। दरअसल महाराष्ट्र में मराठी आइडेंटिटी और प्राइड के दो सिंबल्स हैं, एक बाल ठाकरे और शिवसेना और दूसरे हैं sharad pawar. अब नरेंद्र मोदी और शाह ने दोनों मराठी प्राइड का भरता बना दिया है, दोनों की पार्टी तोड़कर सरकार में मिला ली है। अब सिंपैथी की पिच पर अगर sharad pawar और uddhav thackeray ने एक साथ मिलकर बैटिंग करी तो 2024 में bjp का खेला होना तकरीबन तय है। कुल मिलाकर महाविकास अघाड़ी के लिए फिलहाल बेहतरीन मौका है। एक साथ तीनों मिलकर जमीन पर उतर जाए तो खोई जमीन वापस मिल जाएगी। दूसरी तरफ नीतीश कुमार, ममता बनर्जी, केसीआर मतलब जेल जाने वालों की फेहरिस्त लंबी हो सकती है। ये एक नए तरह का ऑपरेशन लोटस है और इस ऑपरेशन में ED, CBI, IT, election commission और जुडिशियरी उस सत्ता के साथ है जिसके पास मुल्क की डेमोक्रेसी की की यानी चाबी है। दोस्तों, देखने वाला सियासी तमाशा ये है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में क्या भारत में सिर्फ दो दलों यानी bjp और गैर bjp ही रहेंगे और इस आम चुनाव में यही दोनों चेहरे के बीच क्या लड़ाई होगी? मतलब नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी के बीच सियासी जंग होगी या बाकी सब टूटकर भगवा ओढ़ चुके होंगे या अपने वजूद को बचाने के लिए लड़ाई के मैदान में उतरेंगे? कुल मिलाकर सवाल बेहद अहम और बड़ा है, जिनका जवाब शायद किसी और के पास नहीं है सिवाय अवाम के। अगर जनता मोदी को चुनती है तो यकीनन उसके बाद भारत में ऑपोजिशन नजर ही नहीं आएगा। सेंगोल का असली मकसद भी यही है। नरेंद्र मोदी ने भोपाल में जिन जिन नेताओं के नाम घोटालों का जिक्र करते हुए लिए थे, वो सब अब किस पार्टी का हिस्सा बन गए हैं, ये आप सब लोग जानते ही हैं। अब सवाल ये है कि क्या अरबों के घोटाला करने वालों के साथ मुल्क की अवाम हमदर्दी दिखाएगी? यकीनन 14 और 15 जुलाई को बेंगलुरु में ऑपोजिशन की बैठक इन्हीं सवालों के बीच होगी और आगे संसद सेशन भी। लेकिन फिलहाल तो करप्शन के खिलाफ कार्रवाई का वादा और अब मोदी की गारंटी, घोटालेबाजों को चुन चुन कर मंत्री बनाने का तमाशा चल रहा है। पार्टी तोड़कर विधायक को लालच देकर सरकार बनाना तो पहले भी होता था, पर जेल का डर दिखाकर सरकार गिराना और बनाना, मंत्रियों को जेल भेजना और घोटालेबाजों को अपने साथ मिलाना, ये एक नया खेल है। तकरीबन नामुमकिन का मुमकिन होने वाला सियासी तमाशा है। इसमें कथनी और करनी का कोई रिश्ता नहीं है। पर महाराष्ट्र में पांच साल जिस ढंग से सरकार चली है, उससे bjp की सियासत का खुलासा तो हुआ है। मतलब खेल यही है कि पहले करप्ट बताए गए, किसी पर कोई कार्रवाई याद आए या नहीं, पर घोटालेबाजों को चुनकर मंत्री बनाने का एग्जाम्पल एकदम सामने मौजूद है। दूसरी तरफ इससे महाराष्ट्र में इनस्टेबिलिटी रही। जो सत्ता में रहा वो कुर्सी बचाने में लगा रहा, काम कुछ नहीं कर पाया। खैर, सत्ता में बने रहने के लिए करप्शन के एक्यूज को मंत्री बनाने का नया एग्जाम्पल हसन मुशरिफ का है। अफसोस है कि इस पर ना rss की नजर है और ना इंसाफ देने, करने और मांगने वालों की। आपको बता दूं कि चीनी मिल भ्रष्टाचार मामले में ईडी ने ncp नेता हसन मुशरिफ के घर पर छापा मारा था 11 जनवरी 2023 को। उसके बाद दोबारा sharad pawar के करीबी हसन मुशरिफ के घर ईडी ने छापा मारा था चीनी मिल खरीद में घोटाले के इल्जाम के तहत 12 मार्च 2023 को। आम चुनाव से पहले मोदी की गारंटी हर घोटालेबाज पर होगी कार्रवाई। बोले, जिसने देश को लूटा उसका हिसाब होगा। ये खबर टॉमी चैनलों ने चलाई थी।
इसी 27 जून 2023 को, अब 2 जुलाई 2023 यानी कल की खबर है कि ajit pawar समेत NCP के 8 विधायकों को महाराष्ट्र मंत्रिमंडल में शपथ दिला दी गई है। कुल मिलाकर मतलब यह है कि महाराष्ट्र में शिवसेना पहले टूट गई थी और अब NCP टूट गई है। करप्शन के इल्जाम वालों का मंत्री बनना अपनी जगह। अभी ये कहना मुश्किल है कि bjp को अगले चुनाव में इसका क्या फायदा मिलेगा, लेकिन फायदा क्यों मिलेगा इसकी कोई भी वजह नजर नहीं आ रही है। मोटे तौर पर दोनों विरोधी दलों के कमजोर होने या टूटने का फायदा bjp को हो सकता था, पर ऐसा तब होता जब लोगों को उससे अच्छे एडमिनिस्ट्रेशन की उम्मीद होती। दोस्तों, 288 सीटों वाली महाराष्ट्र विधानसभा के चुनाव 2019 में हुए थे। bjp को सबसे ज्यादा 105 सीटें मिली थी, शिवसेना को 56 यानी 56 और कांग्रेस NCP गठजोड़ को 106 यानी 106 सीटें मिली थी। लेकिन modi की सरकार ने किसी भी सरकार को स्टेबल नहीं रहने दिया। उस वक्त के मंत्री अभी तक जेल में हैं। यही हालत दिल्ली में है और अब तमिलनाडु में भी यही सियासी तमाशा शुरू हो चुका है। लेकिन डबल इंजन वाली सरकार मणिपुर को संभाल नहीं पा रही है। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रॉन का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिस पर क्लिक करके आप पेट्रॉन बन करके अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। आप अपने इस यूट्यूब चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। इसका लिंक भी मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल की मेंबरशिप लेकर के अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।